बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में रसायन विज्ञान विषय में रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएँ भाग 19 व अर्थशास्त्र विषय में ग्रामीण विकास भाग तीन व कक्षा 12 में अंग्रेजी विषय में लॉ स्प्रिंग पार्ट थ्री।
आज की क्लास में हम रसि समीकरण मिति को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे सीमांत अभिकर्मक के बारे में। सीमांत अभिकर्मक, जैसा कि आपको शब्दों से ही पता चल रहा होगा, जो कि क्या करे, अभिक्रिया का अंत कर दे, यानी कि ऐसा अभिकर्मक जिससे क्या हो, वहां पे अभिक्रिया रुक जाए, यानी कि उससे आगे अभिक्रिया नहीं होगी। यदि एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाना चाहूं तो देखिएगा, मान लीजिए आपके पास में यहाँ पे एक H2O बनने की एक अभिक्रिया लिखी हुई है, जैसे कि मान लीजिए H2 plus O2 क्या देता है आपको भाई मेरे, ट्वाइस H2O, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से दो से गुणा करना पड़ेगा, यानी कि इसका जो रस समीकरण मिति गुणांक होगा वो कितना होगा, दो होगा। यानी कि सर ये वाली जो रिएक्शन है वो क्या है, यहाँ पे बैलेंस है। अच्छा, मैं बात कर रहा हूं कि आप यहाँ पे क्या क्या यूज कर रहे हैं। पहली चीज सर, यहाँ पे दो मोल H2 use किया जा रहा है और यहाँ पे एक मोल किसका यूज कर रहे हैं भाई मेरे, एक मोल O2 use कर रहे हैं, जिससे क्या बन रहा है भाई मेरे यहाँ पे, जिससे दो मोल जल यानी कि H2O बन रहा है। यानी कि मान लीजिए आपके एग्जाम में कभी क्वेश्चन आता है कि दो मोल H2 और एक मोल ऑक्सीजन लेने से क्या बनता है, तो आप बोलेंगे सर दो मोल यहाँ पे H2O बनता है। लेकिन यदि क्वेश्चन इस प्रकार से आ जाता है, मान लीजिए कि H2 के आपके पास में यहाँ पे, अ, एक मोल है और आपके पास में O2 का भी क्या है भाई मेरे यहाँ पे, O2 के आपके पास में एक मोल है। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे H2 का भी एक मोल है, O2 का भी एक मोल है, यानी कि जल अब यहाँ पे, जल अब यहाँ पे दो मोल मेरा नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि मुझे दो मोल जल बनाने के लिए ऑक्सीजन तो मेरे पास में पर्याप्त है, लेकिन जो हाइड्रोजन है, लेकिन जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पे पर्याप्त नहीं है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन तो मुझे कितनी चाहिए, दो मोल हाइड्रोजन चाहिए, यानी कि अभिक्रिया आगे बढ़ेगी ही नहीं ताकि आप वहां पे दो मोल H2O बना सकें। ठीक है जी। तो सीमांत अभिकर्मक का मतलब यही होता है, किसी अभिक्रिया में वह अभिकारक जो पहले समाप्त हो जाए। ठीक है जी, क्या लिखा हुआ है, समाप्त हो जाए, समाप्त हो जाए और उत्पाद की मात्रा को सीमित कर दे, यानी कि फिर उत्पाद की मात्रा को ये रोक दे, क्या कहलाएगा भाई मेरे यहाँ पे, सीमांत अभिकर्मक, इसे बोला जाता है लिमिटिंग रिएजेंट, एलआर इसको बोला जाता है। अच्छा जी, अब आगे यदि हम बात करें, क्या ये उत्पाद पर थोड़ा सा असर डालता है क्या? क्या उत्पाद की मात्रा इस पर निर्भर करती है क्या? बिल्कुल निर्भर करती है, क्योंकि जो सीमांत अभिकर्मक है वो अभिक्रिया को रोक देगा और यहाँ पे उत्पाद आगे नहीं बन पाएगा, यानी कि जितना आपके पास में एलआर है उसके हिसाब से ही आगे क्या बनेगा, उत्पाद बनेगा। तो एक और बात बोली जा सकती है कि सीमांत अभिकर्मक के द्वारा ही उत्पाद की गणना की जाती है कि उत्पाद कितना यहाँ पे बनने वाला है। आई बात समझ में? ठीक है जी। यदि हम बात करते हैं, मान लीजिए एक क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है यहाँ पे, इस क्वेश्चन को ध्यान दो। यहाँ पे लिखा हुआ है बयालीस ग्राम डाई नाइट्रोजन है और आठ ग्राम क्या है यहाँ पे आपके पास में हाइड्रोजन है। ध्यान दीजिएगा, बयालीस ग्राम तो क्या है, डाई नाइट्रोजन है, और यदि हम बात करते हैं हाइड्रोजन की तो वो कितनी है भाई मेरे, आठ ग्राम है। तो आपको पता है कि सर यहाँ पे अब शायद अमोनिया बनने वाला है, हेबर प्रक्रम आपने सुना होगा। तो ये क्या है यहाँ पे, अमोनिया बनाने की विधि है। अब सबसे पहली जो आपके दिमाग में बात आएगी वो क्या आएगी कि सर सबसे पहले जो अभिक्रिया है उसको संतुलित कीजिए। अभिक्रिया को कैसे संतुलित करते हैं देखना भाई मेरे, अभिक्रिया को संतुलित करने का हिसाब ये रहेगा, जैसे कि ये रिएक्शन है, ठीक है जी, ये अभिक्रिया आपके सामने दी हुई है, इधर क्या है भाई मेरे, अभिकारक हैं, और अभिक्रिया के उधर क्या है, उत्पाद हैं। अच्छा जी, नाइट्रोजन चेक कीजिए, नाइट्रोजन यहाँ पे कितनी है, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे नाइट्रोजन दो है और उधर भी कितनी है, दो है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हाइड्रोजन इधर कितनी है, तो आप बोलेंगे सर अभिकारक छह हाइड्रोजन यूज कर रहे हैं, और वहां पे भी कितनी है, तीन और दो को गुणा करेंगे तो छह हाइड्रोजन है। अभिक्रिया संतुलित है। अब यहाँ पे आप रस समीकरण मिति लगा सकते हैं, यानी कि रस समीकरण मिति के लिए सबसे पहली प्राथमिकता क्या होगी, अभिक्रिया को संतुलित करना। आइए देखिए, अब मैं यहाँ पे देखता हूँ एक चीज कि एक नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन के एक परमाणु का यदि मैं बाहर देखता हूँ तो कितना आता है, तो आप बोलेंगे सर वो आता है 14 ग्राम, ठीक है, 14 ग्राम। तो दो नाइट्रोजन है तो कितना हो जाएगा भाई मेरे यहाँ पे 28 ग्राम। अच्छा, एक हाइड्रोजन का कितना, एक तो 6 है तो कितना हो जाएगा 6 ग्राम। 6 कैसे आया भाई मेरे, 3 को 2 से गुणा करेंगे 6 ग्राम, ठीक है। अच्छा जी, आगे देखो, यदि NH3 का, यदि मैं NH3 का अणुभार निकालता हूं तो कितना आने वाला है, तो आप बोलेंगे सर 14 प्लस हाइड्रोजन 3 है तो 3 हो गया, कितना हो गया भाई मेरे यहाँ पे 17। और यहाँ पे कितनी नाइट्रोजन, यहाँ पे कितनी अमोनिया बन रही है, 2 मोल अमोनिया बन रही है, तो 17 को क्या करेंगे, 2 से गुणा कर देंगे, 34 ग्राम ये आ गया। तो इतनी कहानी तो मेरी क्लियर है। अच्छा जी, अब क्वेश्चन पे आ जाओ। अब क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है, क्वेश्चन बोलता है कि 42 ग्राम डाई नाइट्रोजन ले रहा हूं और मैं यहां पे 8 ग्राम हाइड्रोजन ले रहा हूं। तो अब आप एक बात करो कि सर एक बार रिएक्शन से, यानी कि एक बार अभिक्रिया से पता लगा लेते हैं। कैसे, मैं उठा रहा हूं किसको, नाइट्रोजन को, ठीक है। 28 ग्राम नाइट्रोजन क्रिया करती है कितने ग्राम हाइड्रोजन से, तो आप ये कहां से देख पाएंगे, यदि आपको अभिक्रिया पता है, अभिक्रिया को आपने संतुलित किया है। यदि आप अभिक्रिया को संतुलित नहीं करते हैं तो ये आपके जो ये वाले मान है ना, यहाँ पे जो इनके भार हैं वो अलग-अलग आ जाएंगे और आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा गलत है। यानी कि प्रथम प्राथमिकता किसको देनी है, अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए, ठीक है। देखो भाई 28 ग्राम नाइट्रोजन क्रिया कर रही है किससे, तो आप बोलेंगे सर 6 ग्राम हाइड्रोजन से क्रिया कर रही है। देखना भाई 28 ग्राम नाइट्रोजन 6 ग्राम हाइड्रोजन से क्रिया कर रही है, लेकिन हम नाइट्रोजन कितनी ले रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर नाइट्रोजन 42 ग्राम ली जा रही है। अच्छा जी, तो 1 ग्राम के लिए कितना होगा, तो आप बोलेंगे छह बटे अट्ठारह, अट्ठाईस ग्राम, ठीक है। अच्छा जी, 42 की बात कर रहा हूं, तो 42 यहाँ पे कौन सा मेथड मैंने लगाया है, इकाई मेथड, प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन आपने किए थे, ठीक है, क्लास नाइन टेंथ में किए होंगे, और उसी प्रकार से मैंने बता भी दिया था आपको पिछली क्लास में कि किस प्रकार से ये एक प्रक्रम चलता है। अच्छा देखना भाई, अब 42 ग्राम के लिए हमें क्या चाहिए होगा, तो आप बोलेंगे सर सिक्स अपॉन ट्वेंटी एट और मल्टीप्लाई, यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन लगा लीजिएगा, मल्टीप्लाई विद 42 ग्राम एच टू से, यानी कि मुझे हाइड्रोजन कितनी चाहिए होगी, तो काटिए इसको कितनी बार कट रहा है, यदि आप देखते हैं इसको तो 14 से कितनी बार कटा, दो बार, 14 से तीन बार, दो से काट दो ये तीन बार, तो 9 ग्राम मुझे क्या चाहिए भाई मेरे, हाइड्रोजन चाहिए। अच्छा 9 ग्राम हाइड्रोजन चाहिए किसके साथ में, 42 ग्राम डाइनाइट्रोजन के साथ में। लेकिन एक बात आप यहां पे देखते हैं क्या कि सर 9 ग्राम तो मुझे हाइड्रोजन चाहिए, लेकिन मेरे पास अवेलेबल कितनी है, ओनली 8 ग्राम यहाँ पे हाइड्रोजन उपस्थित है। यानी कि अब जो यहाँ पे NH3 बनने वाला है वो अभिक्रिया के हिसाब से नहीं बनेगा, वो सिर्फ किसके हिसाब से बनेगा, यहाँ पे जितना मेरे पास में सीमांत अभिकर्मक है, यानी कि जो यहाँ पे हाइड्रोजन है वो कितना है, 9 ग्राम है, ठीक है जी, लेकिन सॉरी 9 ग्राम चाहिए, लेकिन मेरे पास कितना है, ओनली 8 ग्राम है, यानी कि हाइड्रोजन जल्दी खत्म हो जाएगा। किससे, डाई नाइट्रोजन से, यानी कि डाई नाइट्रोजन मेरे पास में बचा हुआ रह जाएगा। पात्र में मेरे पास में डाई नाइट्रोजन की क्या है, यहाँ पे आधिक्य है, यानी कि उसकी अधिक मात्रा है, और यहाँ पे मेरा जो हाइड्रोजन है वो खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि 42 ग्राम डाइनाइट्रोजन के लिए मेरे पास में 9 ग्राम हाइड्रोजन होनी चाहिए, लेकिन मेरे पास में है कितनी यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ 8 ग्राम हाइड्रोजन है। तो अब मैं यहाँ पे देखूँगा, अब आप उस पॉइंट पे वापस से आइए, मैंने आपको बताया था कि सीमांत अभिकर्मक क्या करता है। सीमांत अभिकर्मक क्या करता है भाई, उत्पाद की गणना भी करता है, यानी कि सीमांत अभिकर्मक के बारे में पता है तो यहाँ पे उत्पाद की गणना भी हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन में बताइएगा कि यहाँ पे लिमिटिंग रीजेंट कौन है, तो आप बोलेंगे यहाँ पे कि सर यहाँ पे एलआर की बात की जाए, लिमिटिंग रीजेंट यानी सीमांत अभिकर्मक की बात की जाए, तो यहाँ पे हाइड्रोजन यानी कि H2 जो है वो क्या है मेरा सीमांत अभिकर्मक है। क्या बोला मैंने, यहाँ पे H2 जो है वो क्या है, सीमांत अभिकर्मक है। अब जितना मेरे पास हाइड्रोजन रहेगा, मेरे पास में नाइट्रोजन तो खूब है, नाइट्रोजन तो मेरे पास में भरा हुआ है, लेकिन हाइड्रोजन की कमी है, जितना हाइड्रोजन है उतना ही यहाँ पे NH3 बन पाएगा। अब किस हिसाब से बनेगा देखना भाई मेरे। यदि मैं देखता हूं कि अब बात किसकी आ गई यहाँ पे, सीमांत अभिकर्मक की। अब सीमांत अभिकर्मक को ही मुझे यहाँ पे देखना है। अब अभिक्रिया में देखिए कि सीमांत अभिकर्मक कौन था, हाइड्रोजन था। दिमाग को दौड़ाओ फटाफट से, सीमांत अभिकर्मक कौन था, हाइड्रोजन था। तो सिर्फ हाइड्रोजन को देखो वहां पे 6 ग्राम हाइड्रोजन से कितने ग्राम NH3 बनता है, तो आप बोलेंगे सर 34 ग्राम, यानी कि 6 ग्राम हाइड्रोजन से NH3 बनती है कितनी, 34 ग्राम। तो आप बताइए मुझे 1 ग्राम से कितनी बनेगी, तो आप बोलेंगे सर चौंतीस बटे छः, चौंतीस बटे छः कैसे आया, चौंतीस में छः से डिवाइड कर दिया, पक्की बात है। अच्छा जी, आगे देखते हैं अपने पास में है कितनी अवेलेबल, तो आप बोलेंगे सर ओनली 8 ग्राम अवेलेबल है। तो 8 ग्राम अवेलेबल है तो 8 ग्राम से कितना बन जाएगा, चौंतीस बटा छः गुणा आठ कर देंगे, ठीक है जी। काटिए इसको, काट सकते हैं इसको, 2 से काटेंगे 3 बार, 2 से कटेगा कितनी बार भाई मेरे, 4 बार। आप यदि 34 को 4 से गुणा करते हैं, आप कैलकुलेट करके, करके भी देख लीजिए, वीडियो को पोस्ट करो फिर जाकर ये करो इसको। 34 को 4 से गुणा करते हैं, चार चौको सोलह, हासिल का एक, चार तिया बारह, तेरह, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे बटे में 3 आएगा यहाँ से। अब यदि इसको आप देखते हैं सोल्व करेगा तो कितना आने वाला है यहाँ पे, 45.33 आने वाला है। देख लीजिए एक बार, सही है। यदि हम देखते हैं यहाँ पे 13 को डिवाइड करो, 3 से कितनी बार, 4 बार जा रहा है, बच्चे कितना आ रहा है, 1, ठीक है। तो पाँच तिया पंद्रह, एक बच रहा है, यानी कि 3 3 3 ऐसा कुछ आएगा, यानी कि अप्रोक्सीमेट अपना कितना आ गया 45.33 ग्राम यहाँ पे क्या बनेगी भाई मेरे, यहाँ पे अमोनिया बन जाएगी। तो इस क्वेश्चन में पहले कौन खत्म हो गया, तो आप बोलेंगे सर पहले यहाँ पे हाइड्रोजन खत्म हो गया, क्योंकि हाइड्रोजन मुझे चाहिए थी 9 ग्राम, लेकिन मेरे पास में अवेलेबल कितनी है, 8 ग्राम है। अब यहाँ पे एलआर के बारे में पता चल गया, तो अब मुझे उत्पाद निकालने में कोई शंका यहाँ पे नहीं रहेगी। अब अभिक्रिया में मैं सिर्फ यहाँ पे किसको पकड़ूंगा भाई मेरे, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे मैं एल आर को पकड़ूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा जो हाइड्रोजन है वही क्या है, अभिक्रिया को रोकेगा। इसी से मैं क्या करूंगा, उत्पाद की गणना यानी कि उसकी कैलकुलेशन करूंगा। ठीक है जी, आई बात समझ में, पक्की बात है। बढ़े आगे, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। वीडियो को पोस्ट करो फटाफट से, इस क्वेश्चन में बता दो। आप पहले सॉल्यूशन मत देखिए, सिर्फ क्वेश्चन को देखिए कि इस क्वेश्चन में सीमांत अभिकर्मक कौन सा है और उससे उत्पाद कितना बनने वाला है। एज इट इज क्वेश्चन है, कुछ भी अलग नहीं है। वीडियो को पोस्ट कर लीजिए, फिर क्वेश्चन को कीजिए। वीडियो को पोस्ट किया होगा आपने, क्वेश्चन को देखिए ध्यान से, क्या अभिक्रिया वही है क्या, क्या हेबर प्रक्रम ही दिया हुआ है क्या, क्या आपकी रिएक्शन वही आने वाली है क्या? तो आप बोलेंगे सर रिएक्शन क्या थी भाई, यहाँ पे देखना N two plus three H two, N two लिख लेते हैं यहाँ पे, N two plus three H two. अच्छा जी, कितना देगा यहाँ पे, ट्वाइस एन एच थ्री। ये अभिक्रिया बहुत ही चमत्कारी मान के चलो, क्योंकि ये आपके बहुत ही काम आने वाली है। क्लास 11 की जब आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ेंगे वहां पर भी ये अभिक्रिया बहुत ही काम आएगी, क्योंकि इस अभिक्रिया के द्वारा ही हम क्या करेंगे, अमोनिया का निर्माण करेंगे। जब हम नाइट्रोजन फैमिली के बारे में पढ़ रहे होंगे तब वहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी, और तब तक तो आपको ये अभिक्रिया पूरी याद हो जाएगी कि ये अभिक्रिया क्या होती है। ठीक है, चलें आगे। आओ भाई, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, तो फटाफट से देखिए, पहले रिएक्शन को देखो, बैलेंस है, बिल्कुल बैलेंस है। अच्छा जी, यहाँ पे देखो भाई 28 ग्राम है, कितना है, 28 ग्राम N2 है। अच्छा जी, ये कितना है, तो आप बोलेंगे सर 6 ग्राम है। अच्छा, कितने ग्राम बन रहा है, तो आप बोलेंगे सर 34 ग्राम बन रहा है। क्यों? क्योंकि पहले वाली कहानी है, मुझे ध्यान है। ठीक है, अच्छा जी, आप यहाँ पे देखो कि 28 ग्राम N2 क्रिया करती है कितने से, तो आप बोलेंगे सर 6 ग्राम हाइड्रोजन से। तो यहाँ पे 42 ग्राम अवेलेबल कितनी है, 42 ग्राम डाइनाइट्रोजन हमारे पास में उपस्थित है। तो 42 ग्राम कितने से करेगी, तो पहले वाले ही है, यानी कि यहाँ तक तो अपना सेम ही है, तो यहाँ तक तो अपन ने निकाल ही लिया था, कोई दिक्कत नहीं है। अब कहानी थोड़ी सी चेंज है। पहले वाले क्वेश्चन में जो हाइड्रोजन थी वह कितने ग्राम थी, ओनली 8 ग्राम दी हुई थी। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या हुआ है भाई मेरे, यहाँ पे जो हाइड्रोजन की मात्रा है वो कितनी आ गई, 11 ग्राम हाइड्रोजन की मात्रा आ गई। यानी कि अब हाइड्रोजन मेरे पास में ज़्यादा है, यानी कि हाइड्रोजन ज़्यादा है तो इसका मतलब हो गया कि हाइड्रोजन का तो यहाँ पे आधिक्य हो गया। अब यहाँ पे पहले कौन खत्म हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर पहले यहाँ पे नाइट्रोजन खत्म हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन मेरे पास में क्या है, कम है। नाइट्रोजन कितना है यहाँ पे मेरे पास में भाई, मेरे 42 ग्राम यहाँ पे नाइट्रोजन है। यानी कि किसी भी तरीके से देख लीजिए, यदि आधिक्य हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन का आधिक्य हो रहा है, क्योंकि मुझे 9 ग्राम चाहिए, मेरे पास में सिर्फ 11 ग्राम है, सॉरी मेरे पास 9 ग्राम मेरे को चाहिए और मेरे पास में 11 ग्राम है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन तो मेरे पास में ज़्यादा है, हाइड्रोजन ज़्यादा है तो हाइड्रोजन का आधिक्य है, तो यानी कि दूसरा वाला जो यहाँ पे रिएजेंट रहेगा वो क्या हो जाएगा, लिमिटिंग रिएजेंट, यानी कि सीमांत अभिकर्मक हो जाएगा। देखो भाई, अब यहाँ पे एल आर कौन हो गया, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे डाइनाइट्रोजन एल आर हो गया। अच्छा जी, 28 ग्राम N2 से NH3 कितनी बनती है, तो आप बोलेंगे 34 ग्राम कहाँ से आया, संतुलित रासायनिक समीकरण से आया। अच्छा जी, तो एक ग्राम से कितनी बनेगी, तो आप बोलेंगे चौंतीस बटा अट्ठाईस, लेकिन अपने पास अवेलेबल कितनी है, 42 ग्राम अवेलेबल है। तो आप देखिए 42 ग्राम से NH3 कितनी बनेगी, तो आप बोलेंगे चौंतीस बटे अट्ठाईस गुणा बयालीस। काट लो इसको, चौदह से तीन बार, चौदह से दो बार, सत्रह से कट, दो से सत्रह सत्रह बार कटा, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे सत्रह तिया इक्यावन ग्राम। यहाँ पे मेरा क्या आ गया, NH3 आ गया, यानी कि NH3 कितनी बनने वाली है, तो आप बोलेंगे सर इक्यावन ग्राम यहाँ पे NH3 बन जाएगी। ठीक है जी, यानी कि LR कौन सा है यहाँ पे, LR यहाँ पे डाइनाइट्रोजन है, पिछले वाले क्वेश्चन में हाइड्रोजन था, पिछले वाले क्वेश्चन में हाइड्रोजन सिर्फ 8 ग्राम था, यहाँ पे 11 ग्राम है, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा है, और मुझे चाहिए कितना, सिर्फ मात्र 9 ग्राम, यानी कि मेरा 2 ग्राम अभी भी बचा हुआ है आराम से। ठीक है जी, आई बात समझ में, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगला क्वेश्चन आ चुका होगा, फटाफट से वीडियो को पोस्ट कर लीजिए, तरीका वही रहेगा, और उसके बाद में क्वेश्चन को करना स्टार्ट कर दो। हेबर प्रक्रम दिया हुआ है, सिर्फ यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ संख्याओं को चेंज कर रहा हूँ। कभी ग्राम ले लूंगा, कभी मोल ले लूंगा, कभी अणु ले लूंगा, कुछ भी ले सकता हूँ, क्योंकि यदि आपको रस समीकरण मिति या फिर मोल समीकरण आती है, दोनों में से कुछ भी आता है, तो आप आसानी से यहाँ पे क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डाइनाइट्रोजन और डाईहाइड्रोजन की बात कर दी, यानी कि सर हेबर प्रक्रम की बात कर रहा है, अमोनिया बनाएगा ही बनाएगा। ठीक है जी, तो देखिए यहाँ पे प्रक्रम क्या बोल रहा है, N two plus three H two gives you twice N H three. तो ये कितना होगा भाई मेरे यहाँ पे, इसके बारे में बताओ, 28 ग्राम, ये कितना होगा 6 ग्राम, ये कितना बनेगा भाई मेरे 34। अच्छा, लेकिन सर क्वेश्चन में बात की गई है ग्राम के बारे में नहीं, सिर्फ और सिर्फ मोल के बारे में, तो वो तो यहाँ पे बहुत ही इजी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन का मैं एक मोल ले रहा हूं, हाइड्रोजन के तीन मोल ले रहा हूं, और मेरे पास में दो मोल बन रहे हैं, क्या अमोनिया बन रहे हैं। अच्छा जी, आप मुझे बताइए फटाफट से कि डाइनाइट्रोजन के कितने मोल हैं अपने पास में अवेलेबल, तीन मोल हैं। अच्छा, डाईहाइड्रोजन के कितने हैं, दस मोल मेरे पास में अवेलेबल है। तो अब आप यहाँ पे रस समीकरण मिति से देखिए, एक मोल N2 क्रिया करेगी कितने से, तो आप बोलेंगे सर तीन मोल H2 से। तो आप बताइए तीन मोल के लिए कितनी H2 चाहिए, तो आप बोलेंगे सर नौ मोल मुझे क्या चाहिए भाई मेरे, H2 चाहिए। अच्छा, नौ मोल H2 चाहिए, सिर्फ और सिर्फ नौ मोल, लेकिन यहाँ पे देखता हूं अवेलेबल कितनी है, तो आप बोलेंगे सर डाई हाइड्रोजन के 10 मोल, यानी कि सर 9 मोल चाहिए और मेरे पास में अभी भी एक मोल बचा हुआ है। इसका मतलब क्या हो गया, हाइड्रोजन का आधिक्य है, तो सीमांत अभिकर्मक क्या रहेगा, लिमिटिंग रिएजेंट क्या रहेगा, डाई नाइट्रोजन यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट यानी कि सीमांत अभिकर्मक हो जाएगा।
अब जो उत्पाद की यहाँ पे गणना करेंगे वो किसके हिसाब से करेंगे, तो आप बोलेंगे सर उत्पाद की गणना सिर्फ और सिर्फ सीमांत अभिकर्मक के द्वारा कर सकते हैं। तो फटाफट से आ जाओ, सीमांत अभिकर्मक कौन था? डाइनाइट्रोजन। डाइनाइट्रोजन को पकड़ो, कितना? एक। एक मोल N2 से NH3 बनती है, कितने मोल भाई यहाँ पे? दो मोल। देख लीजिए एक मोल से कितना बन रहा है, दो मोल बन रहा है, लेकिन अवेलेबल कितना है? तीन है, तो तीन से कितना बनेगा? तो आप बोलेंगे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे छह मोल यहाँ पे मेरा क्या बन जाएगा भाई, मेरे NH3 बन जाएगा। मेरे पास में शेष क्या रह जाएगा? शेष मेरे पास में हाइड्रोजन से शेष रह जाएगा। क्यों? क्योंकि सर आप देखिए यहाँ पे मुझे नौ मोल चाहिए, मेरे पास में यहाँ पे दस मोल उपस्थित है, एक मोल मेरा बच गया। अब आप सोचेंगे कि सर ये जितनी भी विधियां आ रही है, सीमांत अभिकर्मक हो गया, रस समीकरण मिति हो गया, ये कहां से कहां पर काम आती है? यदि मान लीजिए आगे आने वाले फील्ड में आप कहीं पर भी किसी कंपनी में जाते हैं, बड़ी सी कंपनी होगी कोई भी, मान लीजिए मेडिकल की कंपनी है, यदि आपको बोल देता है कि आपको पानी बनाना है, ठीक है, तो आपको पर्ची पर क्या लिख के देगा सामने वाला कि इतने हाइड्रोजन चाहिए, इतने यहाँ पे नाइट्रोजन चाहिए, सॉरी हाइड्रोजन चाहिए और ऑक्सीजन चाहिए यदि पानी बनाना हो तो। और यदि आपसे बोले कि अमोनिया इतना बनाना है तो आपको क्या बोलेगा, नाइट्रोजन चाहिए, हाइड्रोजन चाहिए। तो वो सब जो कैलकुलेशन होती है, वो सब गणनाएं जो होती है वो किस हिसाब से रहती है, वो इसके हिसाब से रहती है। यदि आपको बोल देता है कि मुझे भाई NH3 बनाना है छः मोल, तो आप मुझे फटाफट से पर्ची पे लिख के दो कितना मोल यहाँ पे मुझे हाइड्रोजन चाहिए होगा और कितना मोल मुझे डाइनाइट्रोजन यहाँ पे चाहिए होगा। तो वहाँ पे प्राथमिकता किसकी आ जाएगी कि सर सबसे पहले अभिक्रिया को संतुलित करना नहीं आता है तो हम वहाँ पे काम नहीं कर पाएंगे, और उसके बाद में यदि हमें सीमांत अभिकर्मक और रस समीकरण मिति का कॉन्सेप्ट यदि क्लियर है तो मुझे कोई दिक्कत वहाँ पे नहीं होगी। पक्की बात है। अगला क्वेश्चन करेंगे सभी। अगला क्वेश्चन आपके सामने फाइनल क्वेश्चन जल्दी से करेंगे। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। इस क्वेश्चन को अब आप यहाँ पे चुटकियों में उड़ा देंगे, तो जल्दी से देखिएगा। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक सिंपल सी रिएक्शन दे रखी है, A plus B two gives you A B two. अब यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या ये अभिक्रिया संतुलित है क्या, देख लो। एक यहाँ पे ए है, एक ए है, बी कितना है, दो है, उधर भी कितना है भाई मेरे, दो बी है। अच्छा जी, तो आप देख पा रहे हैं कि सर यहाँ पे यदि मैं बात करना चाहूं तो एक परमाणु किसका है, ए का है, यानी किसे बोला जा सकता है कितना, एक मोल परमाणु, ठीक है जी। एक मोल अणु किसका है, बी टू का, और यहाँ पे एक मोल क्या बन रहा है मेरा, ए बी टू बन रहा है। अच्छा जी, अब फटाफट से आ जाओ पहले क्वेश्चन पे। ए के 300 परमाणु प्लस बी के 200, 200 परमाणु मुझे लेने हैं और मुझे क्या बताना है यहाँ पे, निम्नलिखित अभिक्रिया, अभिक्रिया में मिश्र, अभिक्रिया मिश्रणों में सीमांत अभिकर्मक बताना है, यदि कोई हो तो, तो मुझे ज्ञात करना है। अच्छा जी, ए के मैं कितने ले रहा हूं यहाँ पे 300 परमाणु, और बी के कितने ले रहा हूं 200 परमाणु। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ए के मुझे एक चाहिए तो बी के भी कितने चाहिए होंगे, एक चाहिए होंगे। अच्छा मेरे पास में बताओ कि ए के कितने उपस्थित हैं, तो आप बोलेंगे सर ए के आपके पास में तीन हैं और बी के कितने हैं, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे 200 हैं।
यदि आपको ए पूरा का पूरा खत्म करना है तो आपके पास में बी भी कितना होना चाहिए? 300 होना चाहिए। यानी कि पहले कौन खत्म हो जाएगा? पहले यहाँ पे बी खत्म हो जाएगा। यानी कि बात कही जाए तो ए क्या है यहाँ पे अधिक मात्रा में है, ठीक है जी। ए क्या है यहाँ पे अधिक मात्रा में है, तो बी क्या हो जाएगा आपका? सीमांत अभिकर्मक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ए तो मेरे पास में 300 परमाणु हैं, लेकिन बी के कितने हैं यहाँ पे भाई मेरे? सिर्फ और सिर्फ 200 परमाणु हैं, यानी कि बी पहले खत्म हो रहा है, ठीक है जी। आओ भाई अगला क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है, दो मोल ए है और तीन मोल क्या है भाई मेरे यहाँ पे बी है। ए दो, ए तो कितना है दो मोल है और बी कितना है मेरे यहाँ पे तीन मोल है। तो आप देखिए ए का एक मोल चाहिए मुझे तो बी का भी कितना चाहिए, एक चाहिए। अब आप सीधा सीधा यहाँ पे बता सकते हैं कि ए का कितना चाहिए था भाई यहाँ पे दो है और यहाँ पे तीन है। तो आप मुझे बताओ दोनों का जो रेशियो रहेगा, दोनों का जो अनुपात रहेगा वो तो सेम होना चाहिए, लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं ए मेरा कम है, यानी कि बी क्या है अधिक मात्रा में है, यानी कि बी क्या हो गया यहाँ पे अधिक मात्रा में हो गया। तो सीमांत अभिकर्मक क्या हो जाएगा भाई मेरे, ए यहाँ पे सीमांत अभिकर्मक हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। ए के 100 परमाणु लेने हैं और बी के भी यहाँ पे क्या कर लेना है मुझे 100 अणु लेने हैं। अच्छा जी, यदि 100 100 की बात की जाए तो एक बात आपके दिमाग में आ गई, सर ए के 100 परमाणु आ गए, इसके भी क्या आ गए यहाँ पे 100 अणु लिख लो इसको, ठीक है, 100 अणु आ गए। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सर रेशियो मेरा सेम चल रहा है, क्यों? क्योंकि आप देखते हैं यहाँ पे एक मोल परमाणु इसके चाहिए, एक मोल अणु इसके चाहिए, तो ये तो बराबर ही बात हो गई, ठीक है। यानी कि यहाँ पे दोनों के दोनों साथ में खत्म होंगे, यानी कि यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट कोई भी नहीं होगा। यानी कि यदि क्वेश्चन की बात की जाए थर्ड क्वेश्चन की, तो थर्ड वाले क्वेश्चन में कोई भी एलआर नहीं होगा, कोई भी लिमिटिंग रिएजेंट नहीं होगा। और उसी प्रकार से आप देख सकते हैं चौथे और पांचवें क्वेश्चन में भी आप बता सकते हैं ए के पांच मोल लिए हुए हैं, बी के 2.5 मोल लिए हुए हैं, कम कौन है? तो आप बोलेंगे सर बी कम कम है यहाँ पे, तो यहाँ पे एल आर कौन हो जाएगा, बी हो जाएगा। और इस प्रकार से यहाँ पे कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर चार में ए की अधिक मात्रा है तो बी यहाँ पे क्या है, सीमांत अभिकर्मक है। तो पांचवें में बी की अधिक मात्रा है और ए क्या है यहाँ पे मेरे सीमांत अभिकर्मक हो जाएगा। तो ये सब थी किसकी बात, सीमांत अभिकर्मक की बात, लिमिटिंग रिएजेंट की बात, जो कि रस समीकरण मिति का एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है। तो आप सीमांत अभिकर्मक को पूरा पढ़िए, पूरे क्वेश्चन को करने के बाद में दावा है कि आप सीमांत अभिकर्मक में कभी भी उलझेंगे नहीं, ठीक है जी। तो जुड़े रहिए मिशन ज्ञान के साथ में, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में ग्रामीण विकास भाग तीन।
बच्चों आप सब लोग तैयार हैं? बात कर रहे थे यूनिट थर्ड पे और चर्चा कर रहे थे चैप्टर सिक्स में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे रूरल डेवलपमेंट के बारे में।
अब तक हमने दो पार्ट डिस्कस करे। फर्स्ट पार्ट में हमने जाना कि रूरल डेवलपमेंट क्यों रिक्वायरमेंट है और रूरल डेवलपमेंट क्या होता है। दूसरे पार्ट में हमने डिस्कस किया रूरल क्रेडिट के बारे में, ग्रामीण साख क्या होता है। और अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं मार्केटिंग के बारे में, यानी ग्रामीण क्षेत्र के लोगों के उत्थान और कल्याण विकास के लिए, उनकी उपज के लिए, किसानों की इनकी उपज का उचित मूल्य उन्हें मिल सके, यानी विपणन पर बात करेंगे, मार्केटिंग के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ हम बात करें कृषि विपणन व्यवस्था, एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम पर हम डिस्कस करेंगे कि कृषि से संबंधित जो उपज है वह उचित मूल्य पर किसान को मिल सके, एमएसपी उनको मिल सके, ताकि कृषि किसान को उनकी फसल का उचित भाव मिल सके, ताकि किसान का उत्थान कल्याण हो सके। सबसे पहले बात करते हैं कृषि विपणन क्या होता है, एग्रीकल्चर मार्केटिंग क्या होती है। देखिए, मार्केटिंग का मतलब होता है विपणन, जिसमें माल के उत्पादन से लेकर माल को बेचने तक की क्रिया को शामिल किया जाता है, यानी विक्रय उपरांत, विक्रय से पूर्व और विक्रय के उपरांत तक की समस्त क्रियाएं मार्केटिंग में आती है। मार्केटिंग क्या होती है, विपणन क्या होती है, बच्चों मैं आपको बताना चाहता हूं। एक ऐसा व्यापक विचार या एक ऐसी क्रिया होती है जिसके माध्यम से वस्तु और सेवाओं के उत्पादन से पूर्व की जाने वाली क्रियाओं से लेकर उनके वितरण की और आवश्यक विक्रय उपरांत तक की सभी सेवाओं को शामिल किया जाता है। यानी विपणन एक ऐसी प्रक्रिया होती है, एक ऐसी व्यापक क्रिया होती है जिसके माध्यम से विक्रय से पूर्व से लेकर विक्रय के उपरांत तक समस्त क्रियाओं को मार्केटिंग में, विपणन में शामिल किया जाता है और ये विक्रय बढ़ाने में सहायक होती है। इसलिए कृषि विपणन का उद्देश्य है कि किसान अपनी फसल को ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादित कर सके और उसको फिर अच्छे बाजार में बेच सके और अच्छी उप, उस उपज का उचित मूल्य ले सके। ये सभी चीज़ें कृषि विपणन के लिए आवश्यक है ताकि कृषि विक्रय का बढ़ावा हो सके और किसान को अपनी उपज का उचित मूल्य मिल सके। कृषि विपणन में क्या होता है मैं आपको बताना चाहूंगा बच्चों, कृषकों को अपने उत्पादक उत्पाद जो होता है, जो किसानों के द्वारा जो फसल तैयार की जाती है उसके लिए उन्हें लाभकारी मूल्य ले लाना इसका मुख्य उद्देश्य है और उनके विकास के लिए ये आवश्यक भी है। जैसे भंडारण का विकास करना, सड़क का निर्माण करना, यातायात की व्यवस्थाएं करना, मंडी का विकास करना, अग्रिम आवश्यकता जैसे कार्य के लिए साख की आवश्यकता होती है। देखिए, विपणन का मतलब ऐसे ही नहीं कि फसल उगाना। देखिए, आपने हमने पढ़ा कि ग्रामीण भारत गाँव का देश है, भारत भारतीय अर्थव्यवस्था एक ग्रामीण अर्थव्यवस्था है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में आजीविका का जो मुख्य स्रोत है वो कृषि और कृषि से जुड़े कार्य है। यानी ग्रामीण जनसंख्या की अगर हम बात करें तो ज्यादातर जनसंख्या प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भर है, उनकी आजीविका का मुख्य सोर्स जो है वो एग्रीकल्चर है। इसलिए एग्रीकल्चर का जब उनका सोर्स है तो उनकी द्वारा जो फसल तैयार की जा रही है उस फसल का उन्हें उचित मूल्य मिलना चाहिए, उन्हें मुनाफा होना चाहिए, तभी कृषि कृषक का विकास होगा और ग्रामीण अर्थव्यवस्था उन्नत और संपन्न हो सकेगी। इसीलिए कृषि कृषि विपणन आवश्यक है। इसलिए कृषि विपणन के लिए क्या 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 जरूरी है कि एक तो वो जो किसान के द्वारा फसल तैयार की जाए उनके लिए उन्हें उचित भंडारण व्यवस्था होनी चाहिए, उनकी फसल खराब नहीं होनी चाहिए, साथ ही उनके लिए ग्रामीण क्षेत्र को शहरी क्षेत्र से जोड़ने के लिए प्रॉपर रूप से सड़क व्यवस्था होनी चाहिए, सड़क का निर्माण होना चाहिए, यातायात सुविधाएं होनी चाहिए और बड़े बड़े मंडी क्षेत्र बनने चाहिए ताकि किसान अपनी उपज को डायरेक्ट बेच सके। और अग्रिम आवश्यकता जैसे कार्यों करने के लिए साख की भी आवश्यकता होती है। इसके अभाव से क्या होता है, जब तक ग्रामीण क्षेत्र के लिए, ग्रामीण किसानों के लिए साख नहीं पहुंचेगा तो वो देसी बैंकर्स के चुंगल में फंस जाएंगे, सेठ साहूकार महाजन के चुंगल में फंस जाएंगे और अपनी फसल उन्हें सस्ते दामों में बेच बेच देंगे और वो उनका शोषण कर लेते हैं। इसलिए कृषि विपणन के लिए ये सभी आवश्यक है ताकि उन्हें उनकी फसल का उचित मूल्य मिल सके।
आज़ादी से पहले की स्थिति बताता हूँ बच्चों। आज़ादी से पहले क्या था, किसान अपना माल बेचते समय तोल मोल में उनके साथ हेराफेरी होती थी, उनके साथ चीटिंग होती थी, उनके माल के साथ गड़बड़ी की जाती थी, खातों में गड़बड़ी कर की जाती थी और इसीलिए उनका शोषण होता था। प्राय किसानों को बाजार की प्रचलित भाव का कोई अता पता नहीं होता था, जो जमींदार ने बोल दिया वह उसी रेट में उन्हें बेच देते थे। और क्योंकि उसका कारण था अशिक्षा, अनपढ़ थे, उनके पास ज्ञान नहीं था और तकनीकी नॉलेज नहीं था, परंपरागत तकनीकों से वो काम कर रहे थे, इसलिए कृषि क्षेत्र का विकास करना ही आवश्यक जरूरी हुआ। बाजार में प्रचलित भावों का पता नहीं होने के कारण वे अपने माल बहुत ही कम कीमत में उन्हें बेच दे देते, साथ ही उनके साथ तोल तोल में भी हेराफेरी होती थी। इस तरह से कृषि क्षेत्र का विकास नहीं हुआ, क्योंकि किसान बड़ी मेहनत करके फसल को तैयार करता है, परंतु उनके फसल का उन्हें उचित मूल्य नहीं मिल पाता था। उनके पास अपने माल रखने के लिए भी अच्छे भंडार गृह नहीं थे, इसी कारण उनकी फसल खराब होने का उन्हें डर रहता था और दाम नहीं मिलने के कारण भी कम दाम मिलने पर फिर वो क्या करते थे, उसे बेच देते थे, क्योंकि भंडारण की व्यवस्था नहीं होती थी, फसल खराब होने का उन्हें डर रहता था, इसलिए वो सस्ते दामों में बेच देते थे। इसलिए कृषि विपणन के लिए ये रिक्वायरमेंट हुआ। तो बच्चों हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर मार्केटिंग, कृषि विपणन क्यों आवश्यक है, क्योंकि कृषि विपणन में फसल के उत्पादन से उत्पादन से, से लेकर उत्पादन के बिक्री उपरांत तक की सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है। देखिए कृषि उपज के विपणन में क्या क्या समस्या आती है उस पर हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भारत में प्रचलित वर्तमान कृषि विपणन व्यवस्था के प्रमुख दोष क्या क्या है। सबसे पहला दोष है बिचौलियों की एक लंबी श्रृंखला। ये एक सबसे बड़ा दोष है, क्योंकि किसान से लेकर उपभोक्ता तक अगर हम बात करें तो उसके बीच में बहुत से बिचौलिए हैं जिनकी वजह से कृषक किसान को अपनी फसल का उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। भारत में कृषि उपज के विपणन में किसानों एवं उपभोक्ता के बीच मध्यस्थों की एक लंबी श्रृंखला है, जिसमें अगर हम बात करें साहूकार आ गया, महाजन आ गया, आड़ती आ गया, मिल वाला आ गया, दलाल आ गया, निर्यातकर्ता आ गया, फुटकर व्यापारी आ गया, या आदि लोग शामिल होते हैं। इसलिए एक लंबी श्रृंखला बन जाती है और इन सभी के द्वारा कुछ ना कुछ इनका मुनाफा जुड़ा हुआ रहता है, इनका कुछ ना कुछ इनका लाभ जुड़ा रहता है, जिसके कारण किसान को उनकी उपज का उचित मूल्य नहीं मिल पाता है, क्योंकि किसान को जो उपज का मूल्य मिलता है उसमें कुछ ना कुछ हिस्सा ये लोग वसूल लेते हैं, इसीलिए किसान को नुकसान हो रहा है। इसलिए कृषि विपणन करना आवश्यक है और इन समस्याओं को दूर करना आवश्यक है। दूसरा उपज की घटिया किस्म का होना। उपज की घटिया किस्म होने के कारण क्या है, क्योंकि देखो खेत छोटे हो गए, किसान के पास पर्याप्त तकनीक नहीं है, पूंजी नहीं है, इसके कारण वो परंपरागत ढंग से ही खेती कर रहा है और जब परंपरागत ढंग से खेती कर रहा है तो वो पर्याप्त रूप से उपज तैयार नहीं कर पा रहा है, उसके पास अच्छे बीज नहीं है, खाद की समस्या है, सिंचाई के संसाधनों का अभाव है, इसी कारण कृषकों को अपनी उपज जो उनकी उपज तैयार हो रही है वो घटिया किस्म की हो रही है और फिर उन्हें वो सस्ते दामों में बेच देते हैं और किसान ऋण में चला जाता है और ऋणग्रस्त हो जाता है। और यही कारण है कि कृषक का कृषक जो है किसान का है वो शोषण हो रहा है। वही बात करें भंडार सुविधाओं का भी अभाव है। जब किसान अपनी फसल को तैयार कर लेता है तो जब वह अच्छे समय का इंतजार करता है, भाव का इंतजार करता है, लेकिन क्या करे, अपने माल को रखने के लिए उसके पास पर्याप्त रूप से भंडार गृह नहीं होता है और इसी कारण वह उसे शीघ्र बेच देता है। तो बच्चों यह बात करेंगे भंडार सुविधाओं का अभाव। भंडार सुविधाओं का अभाव क्या होता है मैं बता दूं कि भारत में किसानों के पास ऐसे भंडारण सुविधाएं नहीं है, कोल्ड स्टोरेज नहीं है, बड़े बड़े भंडार गृह नहीं है ताकि वो अपने फसलों को बचा सके, क्योंकि कई जगह चूहों की समस्या रहती है, कई जगह फसल खराब होने का डर रहता है, बरसात के पानी की समस्या रहती है, जहाँ किसानों को अपनी उपज को रखने के लिए कुछ समय के लिए सुरक्षित रख सके।
तथा अच्छा भाव आने तक वह इंतजार कर सके, ऐसी स्थिति, ऐसी व्यवस्था अभी तक नहीं है। इसी कारण कृषकों को अपनी उपज को शीघ्र बेचने के लिए विवश होना पड़ता है। तो दूसरा सबसे बड़ा दोष क्या है? भंडार सुविधाओं का अभाव। आगे बच्चे बात करते हैं परिवहन सुविधाओं का अभाव, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। देखिए क्या होता है, किसान को अपने आसपास ही फसल बेचने के लिए मजबूर होना पड़ता है, वो शहरी क्षेत्र में या दूसरे इलाकों में अपनी फसल नहीं बेच पाता है। उसका सबसे बड़ा कारण है परिवहन सुविधाओं का अभाव। देखिए कृषि वस्तुओं की विपणन की कठिनाइयों में एक कठिनाई परिवहन सुविधाओं की भी अभाव है। जैसे गाँव और शहरों को जोड़ने में अधिकांश सड़कें जो है वो बरसात के कारण टूट फूट जाती है, क्षतिग्रस्त हो जाती है, जहाँ पे मौसम, बरसात के मौसम में चलना भी मुश्किल हो जाता है। सब परिवहन के साधनों के रूप में, जैसे आज भी बात करें तो परिवहन के साधनों के रूप में वहाँ पे ऊँट गा, ऊँट गाड़ी, गधा गाड़ी, खच्चर गाड़ी, बैलगाड़ी आदि का उन्हें प्रयोग करना पड़ता है, जिसके कारण उन्हें बहुत समय लगता है वहाँ पहुँचने में और अपनी फसल को वो बेच नहीं पाते और उचित मूल्य दिला नहीं पाते। ये साधन बहुत महंगे पड़ जाते हैं और समय से ज़्यादा उन्हें, उन्हें पहुँचने में बहुत समय अधिक लगता है, इसलिए कृषि वस्तु का उनका क्षय होना है, क्षय होने लग जाता है, फसल खराब होने का उन्हें डर लगता है। तो इन कारणों की वजह से भी कृषि विपणन नहीं हो पा रहा है अच्छे से। इसके अलावा वित्तीय सुविधाओं का अभाव भी है। देखिए वित्तीय सुविधाओं का अभाव क्यों है? क्योंकि किसानों के पास वित्तीय सुविधाओं के लिए पर्याप्त रूप से संस्थाएं नहीं है, संस्थागत साख संस्थाएं नहीं है। इसी कारण उन्हें देसी बैंकर से ऋण लेने के लिए मजबूर होना पड़ता है और देसी बैंकर उनसे क्या करते हैं, अधिक मात्रा में ब्याज वसूलते हैं और उनका शोषण करने लग जाते हैं। इसलिए किसान अपनी फसल का उचित मूल्य नहीं ला पाता है और जितना मूल्य वो प्राप्त करता है उतना वो चुकाने में ही पूरा हो जाता है। इस तरह से वित्तीय सुविधाओं की कमी की वजह से भी कृषि विपणन पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पा रहा है, लेकिन फिर भी सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। तो बात कर रहे हैं हम कृषि विपणन में। कृषि विपणन के लिए सरकार के द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ में कृषि मूल्य आयोग या कृषि कीमत आयोग का गठन किया गया, जिसे बाद में उन्नीस सौ पिचासी में नाम बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। सरकार इसके लिए प्रयास कर रही है और कृषि उपज के विपणन हेतु सहकारी क्षेत्र में सरकार के द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर एक नाफेड नाम की संस्था का गठन किया है। नाफेड जो है वो नेशनल लेवल की संस्था होती है, जिसका पूरा नाम है national agricultural cooperative marketing federation limited. इसको शॉर्ट में नाफेड कहते हैं। हिंदी में इसका पूरा नाम होगा राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ। और इसकी स्थापना जो हुई थी बच्चों वो दो अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल सके, उनका शोषण रुक सके, ताकि उनका उत्थान और कल्याण हो सके और ग्रामीण अर्थव्यवस्था संपन्न हो सके। इसके लिए साथ ही सरकार ने फसलों का उचित मूल्य मिल सके इसलिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करी। न्यूनतम समर्थन मूल्य को एमएसपी कहते हैं, यानी मिनिमम सपोर्टेड प्राइस। किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य दिलाने के लिए सरकार के द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है, यानी इस मूल्य से कम किसान अपनी फसल नहीं बेचेगा। मान लीजिए अगर बाजार में अत्यधिक मात्रा में फसल का उत्पादन हो जाता है तब भी किसान इससे कम पे नहीं बेचेगा। अगर उसकी फसल कोई नहीं खरीदेगा तो सरकार द्वारा खरीद लिया जाएगा, नाफेड इसे खरीद लेगी। तो ध्यान रखिएगा, इसकी घोषणा राष्ट्रीय कृषि लागत तथा मूल्य आयोग करता है। और एमएसपी पर इन इन उपज को कौन करेगा, खरीदने का काम करेगा?
करे करेगा, नाफेड करेगा। तो राष्ट्रीय स्तर पर नाफेड खरीदता है और राजस्थान में ये राजफेड खरीदता है। जबकि खाद्यान्नों के रख रखाव उनके संरक्षण का काम एफसीआई करता है। एफसीआई का पूरा नाम होता है बच्चों, पूरा नाम होता है बच्चों फ़ूड कॉर्पोरेशन ऑफ़ इंडिया। क्योंकि जब सरकार किसानों से फ़सल को डायरेक्ट खरीद लेती है तो फिर उस फ़सलों को कहाँ रखती होगी? तो उन्हें एफसीआई के गोदामों में रखती है। पहली बार एफ एमएसपी की घोषणा जो हुई थी वो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी, लेकिन व्यवस्थित रूप से इसकी घोषणा उन्नीस सौ पिछहत्तर छिहत्तर में हुई थी। तो बच्चों एमएसपी समझ में आ गया, क्योंकि रिसेंटली एमएसपी के बारे में हम पढ़ भी रहे हैं। एमएसपी का पूरा नाम होता है मिनिमम सपोर्टेड प्राइस। तो कृषि विपणन को सशक्त बनाने के लिए सरकार के द्वारा समय समय पर कृषि विपणन के सुधार के प्रयास किए जा रहे हैं और इसी में एक सबसे बड़ा प्रयास है एमएसपी। ठीक है बच्चों, आगे बात करते हैं जैविक कृषि के बारे में। ये हमारे टॉपिक का लास्ट पॉइंट आ गया। जैविक कृषि के बारे में बात करते हैं। इसका सुझाव पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया था, क्योंकि कृषि में बढ़ते रासायनिक दुष्प्रभाव को रोकने के लिए, जैविक खाद को बढ़ावा देने के लिए पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने जैविक खेती पर जोर दिया और जैविक खेती को अपनाने वाला पहला राज्य है भारत में सिक्किम। ये भी ध्यान रखना बच्चों। इसलिए डॉक्टर कलाम को जैविक खेती का जनक कहा जाता है और द्वितीय हरित क्रांति का भी जनक कहा जाता है। वैसे पर बताना चाहूंगा, प्रथम हरित क्रांति का जनक या भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। वैसे विश्व में हरित क्रांति का जनक नॉर्मन ई बोरलॉग को कहा जाता है। तो बच्चों इस चैप्टर में हमने ये जाना कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था क्या होती है, ग्रामीण विकास क्यों आवश्यक है, क्योंकि भारत गाँव का देश है और गाँव का विकास करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि भारत में अधिकतर आबादी गाँव में निवास करती है और गाँव ग्रामीण जनसंख्या की आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि और कृषि से जुड़े कार्य है। इसलिए इन सभी क्षेत्रों का विकास करना आवश्यक है। इसलिए उन्हें पर्याप्त रूप से ऋण मिल सके, साख का विस्तार हो सके, उनकी उपज का उन्हें उचित मूल्य मिल सके, उनके जीवन स्तर का उत्थान करना, यही ग्रामीण विकास है। इसी साथ ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में अंग्रेजी विषय में लॉस्ट स्प्रिंग पार्ट थ्री।
बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं लॉस्ट स्प्रिंग और इसमें लेखक ने बताया साहिब के बारे में और अब हम जान रहे हैं बैंगल मेकर्स के बारे में। और उन्हीं बैंगल मेकर्स में से एक परिवार है मुकेश का, जिसके घर पे आया था लेखक। चलो करते हैं इस चैप्टर के आखिरी भाग की शुरुआत। It is his karma, his destiny, says Mukesh's grandmother, who has watched his own husband go blind with the dust from polishing the glass of bangles. तो बच्चों, जो आ, मुकेश की दादी हैं वो कहती हैं कि ये क्या था, उनका कर्म था, उनकी किस्मत थी, भाग्य था। Who has watched, जिन्होंने, यानी कि मुकेश की दादी ने जिन्होंने देखा था अपने पति को अंधा होते हुए डस्ट से, उस धूल से जो निकलती है पॉलिशिंग से, यानी कि उस कांच की चूड़ियों को चमकाने से क्या निकलती है, एक धूल निकलती है, उसके कारण क्या हो गए, अंधा हो गए मुकेश के दादाजी। और वो जो अंधापन था वो सब देखा था मुकेश की दादी ने।
Can God give given lineage ever be broken? ये बच्चों क्या है? कैन अ, ये अलग अलग शब्द हैं। तो मुकेश की दादी बोल रही हैं कि भगवान के द्वारा दिया गया लाइनेज यानी कि जो वंश है, क्या कभी वो टूट सका है? भगवान के द्वारा दिया गया वंश यानी कि भगवान ने ही ये निर्धारित किया है मुकेश की दादी के अनुसार कि इनका जो पूरा वंश है वो चूड़ी बनाने का काम करे। She implies, वो इस बात को इम्प्लाई करती हैं। Born in the caste of bangle makers, they have seen nothing but bangles. अब वो उस जाति में उन्होंने जन्म लिया जहाँ पे क्या है, सब बैंगल मेकर्स हैं। They have seen nothing but bangles, इसी कारण से उन्होंने चूड़ियों के अलावा कुछ नहीं देखा। In the house, in the yard, घर में और आँगन में। In every other house, every other yard, every street in Firozabad. और ये जो चूड़ियाँ हैं उन्होंने कहाँ देखी है बच्चों? घर में और आँगन में ही नहीं, हर दूसरे घर में, हर दूसरे आँगन में और हर सड़क पर फिरोजाबाद की यही नज़ारा है। स्पाइरल्स ऑफ बैंगल्स, स्पाइरल्स यानी कि जो मालाएँ हैं, यानी एक साथ अगर हम चूड़ियों को इकट्ठा कर दे तो माला जैसे बन जाती है ना, वो जो मालाएँ हैं चूड़ियों की। सनी गोल्ड, अब ये रंग बता रहे हैं बच्चों कि किस किस रंग की मालाएँ हैं। Sunny gold, paddy green, royal blue, pink, purple, every colour. Born out of the, जिन्होंने जन्म लिया है, of the seven colours of the rainbow, एक रेनबो के सात रंगों से जिन रंगों ने जन्म लिया है वो सभी रंग की चूड़ियां मौजूद हैं फिरोजाबाद में। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है डेस्टिनी। डेस्टिनी का मतलब है भाग्य। फिर है ब्लाइंड, ब्लाइंड यानी कि अंधा। पॉलिशिंग मतलब चमकाना। लाइनेज मतलब वंश। स्पाइरल्स मतलब घेरे या फिर मालाओं के रूप में चूड़ियों का गुच्छा। तो बच्चों यहाँ पे जो स्पाइरल्स ऑफ बैंगल्स है वहाँ उसका मतलब क्या है, एक तो घेरे हो सकता है, पर स्पाइरल्स ऑफ बैंगल, बैंगल का एक और मतलब है मालाओं के रूप में चूड़ियों के गुच्छे। फिर है बॉर्न आउट मतलब जन्मे। Lie in the mounds in unkempt yards, और ये सारी जो चूड़ियों की मालाएँ हैं वो पड़ी रहती हैं उन गंदे आँगन में। Are piled on four wheeled hand carts, और फिर ये जो चूड़ियाँ हैं इनका ढेर लगा दिया जाता है चार पहियों की हाथ गाड़ी में।
Pushed by young man along the narrow lanes of the shanty town. और वो जो हाथ गाड़ियाँ हैं उनके साथ क्या किया जाता है, उनको जो युवा आदमी हैं वो धक्का दे के ले जाते हैं उन संकीर्ण गलियों में, उस शैंटी, उस झोपड़ियों से भरे हुए नगर में। इसका मतलब है बच्चों वो जो बनी हुई चूड़ियाँ हैं उनको एक हाथ गाड़ी में डाला जाता है और जो युवा हैं वो गलियों से होते हुए, उन झोपड़ियों से भरी हुई गलियों से होते हुए उन चूड़ियों को बेचते हैं। एंड इन डार्क हटमेंट्स, उन अंधेरी झोपड़ियों में, next to lines of flames of flickering oil lamps, जो फ्लेम्स है, जो लौ है टिमटिमाते हुए ऑयल लैम्प्स की, वहाँ पर sit boys and girls with their fathers and mothers. वहाँ पर एक कतार में बैठे होते हैं लड़के और लड़कियाँ अपने पिता और माताओं के साथ। Welding pieces of coloured glass into circles of bangles. और वो लोग क्या कर रहे होते हैं, वेल्ड कर रहे होते हैं, जोड़ रहे होते हैं टुकड़ों को रंग बिरंगे ग्लास की एक सर्कल में बैंगल के, यानी कि वो जो कांच के टुकड़े हैं उनको आकार देते हैं वो एक गोले का बैंगल्स के और फिर उनको जोड़ते हैं। Their eyes are more adjusted to the dark than to the light outside. ये जो बच्चे हैं, ये जो लोग हैं, ये सब के सब, इन सब की आँखें ज़्यादा एडजस्ट हो गई हैं, समायोजित हो गई हैं अंधेरे से बजाय उस रोशनी के जो कि है बाहर। This is why they often end up losing their eyesight. इसी कारण से बहुत क्या होता है भाई, वो कई बार खो देते हैं अपनी आँखों की रोशनी बिफोर they become adults, इससे पहले कि वो बड़े हो पाते, वयस्क हो पाते। मतलब जो बच्चे हैं बचपन से ही बहुत ज़्यादा समायोजित हो जाते हैं अंधेरे से रोशनी की बजाय, इस कारण से उनकी आँखों की रोशनी वयस्क होने से पहले ही चली जाती है बच्चों। तो यहाँ पे हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं देखिए। सबसे पहला शब्द है अनकेम्प्ट। अनकेम्प्ट का मतलब है गंदा। फिर है हैंड कार्ट। हैंड कार्ट यानी कि हाथ गाड़ियाँ। शैंटी मतलब झोपड़ियों से भरे। हटमेंट्स यानी कि झोपड़ियाँ। फ्लेम्स मतलब लौ। फ्लिकरिंग मतलब टिमटिमाते। वेल्डिंग यानी कि जोड़ते हुए। एडजस्टेड मतलब समायोजित। <clears throat> Savita, a young girl in a drab pink dress. Savita क्या है बच्चों, एक युवा लड़की है जिसने एक पिंक कलर की ड्रेस पहनी है। Sits alongside an elderly woman.
वो बैठी है एक बुजुर्ग महिला के पास, सोल्डरिंग पीसेस ऑफ ग्लास, जोड़ते हुए कांच के टुकड़ों को। तो बच्चा, हमने किन किन लोगों के बारे में जाना लेखक के द्वारा? सबसे पहले साहिब के बारे में, फिर मुकेश के बारे में, और अब हम जान रहे हैं सविता के बारे में। सविता एक युवा लड़की है जो अपनी बुजुर्ग दादी के पास बैठ के कांच के टुकड़ों को जोड़ रही है। As her hands move mechanically, जब उसके हाथ, सविता के हाथ यंत्रवत काम करते हैं, like the tongs of a machine, एक मशीन की भांति, I wonder, मैं ये कल्पना करता हूँ, if she knows the sanctity of the bangles she helps make, मैं ये कल्पना करता हूँ कि क्या उसको पता है वो सैंक्टिटी यानी कि वो पवित्रता जो कि उन चूड़ियों की है जिनको बनाने में वो मदद कर रही है। It symbolises an Indian woman's suhaag. ये जो है, ये जो चूड़ियाँ हैं वो सिंबलाइज करता है, वो प्रतीक है भारतीय महिला के सुहाग का, ऑस्पिशियसनेस का, शुभ होने का in marriage. It will dawn on her suddenly one day, और ये जो चीज़ है ये इसके ऊपर अचानक एक दिन आ जाएगी, मतलब ये जो प्रतीक है उसको समझ में आएगा अचानक से। When her head is draped with a red veil, जब उसका सर भी ढक जाएगा एक लाल रंग के घूंघट से। Her hands dyed red with henna, और उसके जो हाथ है वो रंग दिए जाएंगे लाल रंग से हीना के, यानी कि मेहंदी के। And red bangles rolled onto her wrists, और जो लाल रंग की चूड़ियां हैं उसको पहना दी जाएगी उसकी कलाई में। मतलब बच्चों, लेखक बता रहा है कि अभी तो सरिता को नहीं पता, सविता को नहीं पता है कि इन चूड़ियों का क्या महत्व है, पर एक दिन वो महत्व उसको पता चलेगा जब उसका विवाह हो जाएगा। तो बच्चों क्या-क्या शब्द हैं यहाँ पे देखिए। सबसे पहला है एल्डरली। एल्डरली का मतलब है बुजुर्ग। फिर है सोल्डरिंग। सोल्डरिंग यानी कि जोड़ना। मैकेनिकली मतलब यंत्रवत। सैंक्टिटी मतलब पवित्रता। सिंबलाइजेस मतलब प्रतीक। ऑस्पिशियसनेस का मतलब क्या है? शुभ। सडनली मतलब अचानक। ड्रेप्ड यानी कि लिपटा हुआ। रिस्ट्स यानी कि कलाई। She will then become a bride, और एक दिन वो क्या बन जाएगी? दुल्हन बन जाएगी। Like the old woman beside her who became one many years ago, उसी महिला के भांति जो कि उसके पास में बैठी हुई थी और जो कई साल पहले दुल्हन बनी थी। She still has bangles on her wrist, और उस बूढ़ी महिला के हाथ में अभी भी चूड़ियां हैं। But no light in her eyes, पर उस महिला की आंखों में चमक नहीं है।
एक वक्त से भर पेट खाना भी नहीं, एक वक्त से भर खाना भी नहीं खाया। और ये महिला क्या बोल रही है कि भाई एक वक्त क्या किया है कि एक समय का हमने पेट भर के खाना नहीं खाया है। She says in a voice drained of joy. और वो ये बात बोल रही है वो बुजुर्ग महिला जो सविता के पास बैठी हुई थी, एक ऐसी आवाज़ में जो कि क्या है, ड्रेन्ड ऑफ जॉय, जिसके अंदर कोई खुशी कोई आनंद नहीं है। She has not enjoyed even one full meal in her entire lifetime. ये जो महिला है इसने आनंद नहीं लिया है पेट भर खाने का अपने पूरे जीवन काल में। That's what she has reaped. और यही बात क्या है, उसने रीप की है, यानी कि यही फल उसने भोगा है। हर हस्बैंड, अब ये जो महिला है उसके पति, an old man with a flowing beard, एक बूढ़े व्यक्ति हैं जिनकी एक बहुत लंबी दाढ़ी है। सेज, ये बूढ़े व्यक्ति कहते हैं, I know nothing except bangles, मैं चूड़ियों के अलावा कुछ और नहीं जानता। All I have done is make a house for the family to live in. और मैंने जो आज तक किया है वो है घर बना देना परिवार के लिए जिसमें वो रह सकें। तो बच्चों क्या-क्या शब्द हैं यहाँ पे देखिए। सबसे पहला है वॉइस। वॉइस यानी कि आवाज़। जॉय मतलब आनंद। इंजॉयड यानी कि आनंद लिया। इंटायर यानी कि पूरा। लाइफ टाइम मतलब जीवन काल। रीप्ड यानी कि फल भोगना। हियरिंग हिम, उनको सुन के, one wonders if he has achieved what many have failed in their lifetime. He has a roof over his head. तो बच्चों उनकी बात सुन के कोई भी व्यक्ति अचंभा कर सकता है और सोच सकता है कि क्या उन्होंने प्राप्त की है वो चीज़ जिसे प्राप्त करने में बाकी सभी लोग असफल हो जाते हैं अपने पूरे जीवन काल में। और क्या है वो चीज़ जिसको इस बूढ़े व्यक्ति ने प्राप्त की है? वो है he has a roof over his head. उनके घर, उनके सर पे क्या है, एक छत है, यानी कि उन्होंने अपने खुद के घर का निर्माण किया है। The cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even enough to eat, rings in every home. ये जो रोना है कि क्या नहीं है, पर्याप्त नहीं है कुछ और करना सिवाय क्या करना, सिवाय इसी कार्य को करना चूड़ी बनाने के, not even enough to eat, और घर पे पर्याप्त मात्रा में खाने को न होना, रिंग्स इन एवरी होम। ये जो रोना है वो हर घर में बज रहा है। बच्चों क्या है रोना कि भाई पर्याप्त मात्रा में इतने पैसे नहीं है कि कोई और कार्य किया जा सके चूड़ी बनाने के अलावा, ना ही पेट भर खाना मिलता है इन लोगों को, और ये जो रोना है ये हर घर में हो रहा है।
The young men echo the lament of their elders. ये जो यंग आदमी है वो इको करते हैं उसी विलाप को जो उनके बुजुर्ग कर रहे हैं, यानी कि ये जो विलाप है, पेट भर खाना ना मिलना, पर्याप्त मात्रा में पैसे ना मिलना, यही विलाप जो युवा लड़के हैं वो भी कर रहे हैं। Little has moved with time, समय के साथ बहुत थोड़ा परिवर्तन आया है। It seems in Firozabad, ऐसा लगता है फिरोजाबाद में। Years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability to dream. कई सालों का ये जो माइंड नमिंग, चेतना शून्य करने वाला टॉयल है, मेहनत है, इसने मार दिया है सारे इनिशिएटिव को, सारे आत्मबल को और एबिलिटी को, क्षमता को सपने देखने की। यानी बच्चों ये जो चेतना शून्य कर देने वाली मेहनत है, इसके कारण जो सपने देखने की क्षमता है और जो आत्मबल है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो क्या-क्या शब्द है यहाँ पे देखिए। सबसे पहला है वंडर्स। वंडर्स मतलब अचंभा या फिर क्या होता है, सोचना। फिर है अचीव्ड। अचीव्ड यानी कि प्राप्त किया। फिर है फेल्ड मतलब असफल हुआ। एक्सेप्ट मतलब अलावा या फिर सिवाय। लेमेंट मतलब विलाप। माइंड नमिंग मतलब चेतना शून्य करने वाला। टॉयल यानी कि मेहनत। इनिशिएटिव मतलब आत्मबल। एबिलिटी मतलब क्षमता। Why not organise yourself into a cooperative? तो फिर मैंने एक ग्रुप से पूछा, एक, अ, समूह से पूछा, यंग मैन का, ये क्या है बच्चों, मैन है, युवा, अ, लड़कों का एक समूह से मैंने पूछा कि तुम लोग संगठित नहीं, क्यों नहीं कर लेते खुद को एक कोऑपरेटिव में, एक सहकारिता में। Who have fallen into the vicious circle of middlemen who trap their fathers and forefathers. और ये वो युवा लड़के हैं बच्चों जो कि गिर गए हैं उस विशियस सर्कल में, उस कुचक्र में। और वो कुचक्र किसके द्वारा निर्माण किया गया है, उस कुचक्र का मिडलमैन द्वारा, बिचौलियों द्वारा, जिसमें क्या हो गया था, फंस गए थे उनके पिता और उनके पूर्वज। Even if we get organised, तो अब ये जो युवा हैं वो बता रहे हैं कि अगर हम संगठित हो भी जाएं, we are the ones who will be hauled up by the police, हम ही वो लोग होंगे जिन्हें हॉल्ड अप कर दिया जाएगा, यानी घसीटा जाएगा पुलिस के द्वारा। Beaten and drag to jail, और हमें पीटा जाएगा और खींचा जाएगा जेल में, फॉर डूइंग समथिंग इलीगल, कुछ गैरकानूनी करने के लिए।
There is no leader among them. इन सारे युवाओं में कोई भी उनका लीडर नहीं है। No one who could help them see things differently. और कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो मदद कर सके उनको चीज़ें अलग तरीके से देखने में। Their fathers are as tired as they are. उनके जो पिता हैं वो भी उतने ही थके हुए हैं जितने कि ये युवा लोग। They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. और ये जो लोग हैं ना बच्चों, ये बात करते हैं एंडलेसली, निरंतर, एक स्पाइरल में, मतलब एक घुमावदार चीज़ में। स्पाइरल क्या होता है? घुमावदार होता है कि नहीं? तो भाई एक ये घुमावदार चीज़ की उसमें ही बात करते हैं। और वो जो स्पाइरल है, वो जो घुमावदार चीज़ है, वो कैसे जाती है? जो कि मूव करती है, एक से दूसरी चीज़ में जाती है। सबसे पहले पोवर्टी, गरीबी आती है, फिर अपैथी के बारे में बात करते हैं कि भाई वो पहले अपनी गरीबी के बारे में बात करते हैं, फिर अपनी उदासीनता के बारे में बात करते हैं, फिर अपने लालच के बारे में बात करते हैं, फिर अन्याय के बारे में बात करते हैं, और यही एक सर्कल चलता जाता है। लिसनिंग टू देम, उनकी बातें सुनकर, I see two distinct worlds, मैं देखता हूँ दो अलग दुनिया को। One of the family caught in a web of poverty. एक जो दुनिया है वो किसकी है? एक ऐसे परिवार की है जो कि फंस गई है गरीबी के जाल में। Burdened by the stigma of caste, और वो क्या है? बर्डनड है। बर्डनड है यानी उस, उस परिवार के ऊपर बोझ है कलंक का, कास्ट के, in which they are born, जिसके अंदर उनका जन्म हुआ। The other a vicious circle of sahukars, और जो दूसरी दुनिया है वो किसकी है? वो एक कुचक्र की है साहूकारों के, द मिडल मैन के, बिचौलियों के, द पुलिसमैन के, पुलिस वालों के, and the keepers of law, the bureaucrats and politician. और उस दुनिया में कौन-कौन है? लॉ के कीपर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, नौकरशाह हैं और पॉलिटिशियंस हैं, राजनेता हैं। Together they have imposed the baggage on the child that he cannot put down. और इन्हीं सब लोगों ने बच्चों, ये जो मिडल मैन है, साहूकार हैं, कीपर्स ऑफ लॉ हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, पॉलिटिशियन है, इन्हीं सब लोगों ने क्या कर दिया है? इम्पोज कर दिया है एक बैगेज, थोप दिया है एक बोझ बच्चों के ऊपर, और वो बोझ ऐसा है कि वो बच्चा उसको नीचे भी नहीं रख सकता। बिफोर ही इज अवेयर, इससे पहले कि वो अवेयर हो, अवगत हो, ही एक्सेप्ट्स, वो स्वीकार कर लेता है इसे एज नेचुरली, उतनी ही नेचुरली जैसे कि उसके पिता ने की। नेचुरली मतलब स्वाभाविक रूप से जैसे कि उसके पिता ने की। तो बच्चों क्या-क्या शब्द हैं यहाँ पे देखिए।
सबसे पहला है पोवर्टी। पोवर्टी यानी कि गरीबी। अपैथी मतलब उदासीनता। ग्रीड यानी कि लालच। इनजस्टिस मतलब अन्याय। लिसनिंग मतलब सुनते हुए। डिस्टिंक्ट मतलब अलग। वेब यानी जाल। पोवर्टी यानी कि गरीबी। बर्डन्ड मतलब बोझ। स्टिग्मा यानी कि कलंक। विशियस सर्कल यानी कि कुचक्र। ब्यूरोक्रेट्स मतलब नौकरशाहों। पॉलिटिशियन मतलब राजनेताओं। इम्पोज्ड यानी कि थोपा हुआ। बैगेज यानी बोझ। अवेयर यानी कि अवगत। एक्सेप्ट्स यानी कि स्वीकार करना। नेचुरली मतलब स्वाभाविक रूप से। To do anything else would mean to dare. कुछ और करना इसका मतलब है हिम्मत करना। And daring is not part of his growing up. और इस बच्चे के बड़े होने के बीच में क्या है, हिम्मत शामिल नहीं है। When I sense a flash of it in Mukesh, I am cheered. पर जब मैं इस हिम्मत की चमक देखता हूँ मुकेश के अंदर तो मैं क्या हो जाता हूँ, आनंदित हो जाता हूँ। I want to be a motor mechanic. अब फिर से लेखक बता रहा है मुकेश के बारे में कि इसके अंदर फिर भी हिम्मत बची है और वो बोल रहा है कि मैं मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ। ही रिपीट्स, वो अपनी बात को दोहराता है। He will go to garage and learn. वो कहाँ जाएगा? गैरेज में जाएगा और सीखेगा। But the garage is a long way from his home. पर जो गैरेज है वो उसके घर से काफ़ी दूर है। I will walk, he insist. तो मुकेश जोर दे के कहता है कि वो चल के जाएगा। Do you also dream of flying plane? He suddenly silent. तो फिर मैंने पूछा, क्या तुम प्लेन उड़ाने का भी सपना देखते हो? और ये बात सुन के वो अचानक से चुप हो जाता है। नो, नहीं। He says staring at the ground. ज़मीन को घूरते हुए वो ये बात कहता है, नहीं। In his small murmur there is an embarrassment that has not yet turned into regret. उसके इस छोटे से बुदबुदाहट में एक शर्मिंदगी है जो अभी तक पछतावे में नहीं बदली है। He is content to dream of cars. वो क्या है? संतुष्ट है कार का सपना देखने में। That he sees hurtling down the street of his town. जिसे वो क्या देखता है? उन कारों का सपना देखता है जो कि सनसनाते हुए सड़कों पर जा रही है उसके नगर में। Few few airplanes fly over Firozabad. केवल कुछ ही प्लेन तो फिरोजाबाद के ऊपर उड़ते हैं, पर कारें तो बहुत सारी फिरोजाबाद में सनसनाते हुए जाती हैं। तो बच्चों क्या क्या शब्द हैं? कंटेंट यानी कि संतुष्ट, और फिर है हर्टलिंग यानी कि सनसनाते हुए। और इससे पहले कौन से शब्द पढ़े हमने? देखिए, सबसे पहला है डेयर। डेयर यानी कि हिम्मत। फ्लैश मतलब चमक। चीयर्ड यानी कि आनंदित होना। रिपीट्स मतलब दोहराना। सडनली मतलब अचानक। साइलेंट यानी कि शांत या फिर चुप। स्टेयरिंग मतलब एक टक देखते हुए। मर्मर यानी कि बुदबुदाना। एम्बेरसमेंट मतलब शर्मिंदगी। और रिग्रेट यानी कि पछतावा। तो बच्चों, हमने ये बहुत प्यारी सी एक कहानी पढ़ी जिसका नाम है लॉस्ट स्प्रिंग। और इस चैप्टर में लेखक ने बताया है उन गरीबी से जूझते हुए लोगों के बारे में। सबसे पहले उसने साहिब के बारे में बताया जो कचरा उठाने का काम करता था, जो पहले बेफिक्र सा आज़ाद सा घूमता था क्योंकि वो अपना खुद का मालिक है, पर अंत में उसने एक टी स्टॉल पर नौकरी कर ली और उसकी वो बेफिक्री कहीं गायब हो गई। फिर लेखक ने मुकेश के बारे में बताया जो उस परिवार से है जो कि चूड़ियाँ बनाता है। और फिर क्या पता चला लेखक को कि भाई ये जो परिवार है, ऐसे बहुत सारे परिवार हैं फिरोज़ाबाद में, और ये जो परिवार है इनके सदस्यों की आंखों की रोशनी चली जाती है अंधेरे में काम करने के कारण। और जब लेखक पूछता है इन लोगों से कि भाई वो उससे बाहर क्यों नहीं आते, कुछ और क्यों नहीं करते, तब जो युवा हैं वो भी कहते हैं कि अगर हम करेंगे तो उसे गैर कानूनी कहकर हमें जेल में डाल दिया जाएगा। और इसी कारण से ये सब लोग बिल्कुल निराश हो चुके हैं, इनके अंदर हिम्मत करने की जो क्षमता है वो खो चुकी है। पर मुकेश को देखकर बच्चों, जो लेखक है उसे बहुत अच्छा महसूस होता है। क्यों? क्योंकि मुकेश में अभी भी वो हिम्मत है कि वो उस अवस्था से बाहर आना चाहता है। तो बच्चों, अब मिलेंगे अगले वीडियो में और करेंगे हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में रसायन विज्ञान विषय में रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएं भाग 19 व अर्थशास्त्र विषय में ग्रामीण विकास भाग 3 व कक्षा 12 में अंग्रेजी विषय में लॉस्ट स्प्रिंग पार्ट 3। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में अंग्रेजी विषय में बुक हॉर्नबिल से we are not afraid to die if we can all be together भाग 8 9। कक्षा 12 में संस्कृत व्याकरण विषय में कारक प्रकरणम भाग 2 3।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur 313001।